देखिए, बड़ा अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ है amritsar में और कोई एनआरआई परिवार का जो उनकी पहली वाइफ के परिवार से कोई झगड़ा था जो इनिशियल स्टेज पे जो सामने आया है और डेफिनेटली बहुत दुखदाई घटना है, लेकिन इमीडिएटली जो डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस ने उन्होंने डायरेक्शन दी है, जल्दी ही जो प्राइम एक्यूज्ड हैं पकड़े जाएंगे और जो जिन लोगों पे शक है उनके खिलाफ एफआईआर भी दर्ज हो गई है और स्पेशल डीजीपी आज विजिट भी करेंगे शाम को और मुख्यमंत्री जी की डायरेक्शन है एज सुन एज पॉसिबल इन लोगों को पकड़ा जाए और they will behind the bar.
कितने लोग बताए जा रहे हैं?
अभी जो जो एफआईआर दर्ज हुई है उसमें जो इनिशियल स्टेज पे इनका शक जो पहली वाइफ थी इनके परिवार पे है, तो तकरीबन पांच लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है और फर्दर इन्वेस्टिगेशन जारी है।
गिरफ्तारी हुई है सर?
नहीं, अभी तक तो नहीं हुई जो आ, आ, क्योंकि अभी इस समय तक तो वो लोग फरार हैं, लेकिन विक्टिम को जिन लोगों पे शक है, जो रिश्तेदारों पे शक है, उनके खिलाफ एफआईआर भी दर्ज होगी और उनकी तलाश भी जारी है और होपफुली जल्दी वो सब लोग पकड़े जाएंगे।
क्या लगता है सर, एनआरआई थे इसलिए भी टारगेट किया जा सकता है?
देखिए, इनिशियल स्टेज पे तो ये सामने आया है कि इनकी जो पहले वाइफ थी वो कोई उनका डिस्प्यूट रहा होगा उनसे और इनका जो इल्जाम है विक्टिम का, वो इल्जाम भी विक्टिम के परिवार का वो उन उन्हीं रिश्तेदारों पर है जो इनकी पहली वाइफ थी। तो कहीं ना कहीं पारिवारिक डिस्प्यूट ही नजर आता है इनिशियल स्टेज तो। बाकी फर्दर जो भी इन्वेस्टिगेशन में सामने आएगा तो definitely we will describe to the media and ADGP, special ADGP जी को डायरेक्शन हुई है कि वो आज विजिट भी करेंगे जो घटना घटना स्थल है।
पंजाब के अंदर वैसे निरंतर जो इस तरह की घटनाएं घटने लग रही हैं, तो।
देखिए, ऐसा है, क्राइम को सोसाइटी से पूरी तरीके से आप बाहर नहीं रख सकते, लेकिन भगवंत मान जी की सरकार ने काफी बेहतर तरीके से लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन किया है और डेफिनेटली जो इस तरह की घटनाएं जब होती हैं तो अनफॉर्चुनेट है और पिछले महीनों में जो भी ऐसी घटनाएं हुई हैं तो इमीडिएटली पंजाब पुलिस ने उन लोगों को अरेस्ट भी किया है, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी की है।